नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का नीट यूजी के क्वेशन प्रैक्टिस वीडियो में और ये वीडियो हिंदी में स्टुनिंस के लिए है तो चलिए शुरू करते हैं पहला क्वेशन माइको प्लाजमा के संबंध में निम लिखित में से कौन सा एक कथन गलत है कौन सा एंटी बायोटेक्स आरने तथा अम आरने के बीच अंतक्रिया को रोकता है चार ऑप्षनस आपके सामने है इसका राइट आंसर है नियोमाइसी यानी कि ऑप्षन ए नेक्स्ट क्वेशन एक्सोस्पोर्स था हर्मोंसिस्ट किसके द्वारा क्रम शा बनते हैं चार उ इनोमाइसिस्ट तंतुवत मिट्टी वाले जीवाडू फ्रैंकिया सम्बंद में एक को छोड़ कर सभी कथन सकते हैं। यह रहे आपके चारों आप्शिन्स। यह रहे आप देख सकते हैं। और इसका राइट आंसर है बी। नाइट्रोजन का इस्थिरी करड मुक्त आवस्था में नहीं करता है। जूट को किन्मन द्वारा सडाने की क्रिया में किस सूर्स में जीव का उपयोग किया जाता है। 2005 में पूछा गया कोईशन हैं। काफ़ इंपॉर्टन तो उस तो ध्यान दीजेगा। तो दर राइट आंसर इस B, ब्यूटिरिक अमन जीवाडू, ओप्शन B, नेक्स्ट कॉइशन, कौन से जोड़े सही रूप से युगमित नहीं हैं। सही आंसर है, सेरेशिया, ड्रक्स एडिक्शन, सबसे अधिक अधियन जीवाडू, पौधे अंता क्रिया पर हुआ है, चारो ओप्शन्स ये रहे आपके सामने, और इसका राइट आंसर है, एग्रो बैक्टिरियम द्वारा अवृत वीर जी में गॉल निर्माण। नेक्स कोशिकन क्यों चलते हैं, जीवाडू की कोशिका में गुडशूत्र एक से तीन की संख्या में हो सकता है, और और क्या, और आप बताएए, चलिए हमीं बताते हैं, इसका आप्शन है, बी, हमेशा वृत्ताकार होते हैं, नेक्स कोशिकन, आरकी वैक्टीरिया तथा नाइट्रोजन इस्थरी करन करने वाले जीवों को किस वर्ग में वर्गी करित करेंगे, यदि पांच जगत वाले पद्धिती का उप्योग होतों? चारों आप्शन्स आपके सामने दिये हुए हैं, इसका राइट आंसर है, मोनेरा, चलिए दूसरे कुशन क्यों बढ़ते हैं, कुछ जीवाडू स्ट्रेप्टो माइसीन वाले माध्यम में वृत्धि करने में सक्षम रहते हैं, क्योंकि, 2002 में पूछा गया है ये कुशन, तो इसका आंसर है, प्रकृतिक चैन के कारण, दूसरे कुशन की तब जलते हैं, गोबर गैस प्लांट में किस जीवाडू का उप्योग किया जाता है, मिथेनोजेंस का, यानि ऑप्शन A is the right answer, नेक्स कुशन, जीवाडू में प्लास्मिट्स हैं, चार ऑप्शन्स हैं, इस इसका right answer है, अतिरित्र गुरू सूत्रिय पदार्थ, नेक्स कुशन, जीवाडू के Transduction के लिए कौन सा कत्थन सकते हैं, ये रहे चारो कत्थन, बताईए आप कौन सा कत्थन सकते हैं, और इसका right answer है, A, एक जीवाडू से दूसरे जीवाडू में विशाडू द्वारा आप लोग इसका राइट आंसर है जीनियस थानांतरण में प्लास्मिट का उपियोग काफी अधिक होता है साइनो जीवार्डू के लिए क्या सत्ते हैं क्या सत्ते हैं इसके लिए ओप्शन ए नाइट्रोजिनेज के साथ ऑक्सिजिनेज औक्सिजैनिक स्वरी नेक्स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् options आपके सामने हैं, answers जीसे भी मालूम हो, वो हमें comment section में answer बता सकता है, इसका right answer है, chromatophore, option D, पूर्व केंद्र क्रिय कोशिका का अनुवान्शिक पदार्थ है, क्या है अनुवान्शिक पदार्थ हो? option D, वृत्ताकार DNA, विना हिस्टोन के, next question, दो जीवाड़ू जो genetic engineering के प्रयोग में काफी उप्योगी हैं, कौन से हैं वो? इसका है, इसरीशिया तथा agrobacterium, next question क्यों चलते हैं, next question है, कारबन चक्र में जीवाड़ू की मुख्य भूमी का, क्या है मुख्य भूमी का? तो इसका right answer है, पाचन तथा कार्वनिक प्रदार्थों का विखंडन, कुछ ऐसे जीवग्याद हैं, जो 100 से 105 डिग्री तापमान पर व्रिद्धी तथा गुड़न करते हैं, वो किस वर्ग में आते हैं? चारों आप्षिंस आपके सामने हैं, समुद्री आरकी जीवाड़ू, यानि की आप्षिं नमबर ए, एक जीवाड़ू से दूसरे में किस विधी द्वारा स्थानांतृत होती हैं? चारों आप्षिंस आपके सामने हैं, और इसका राइट आंसर है B, वैक्टिरियो फेस की मुक्ती जो दाता जीवाड़ू स्ट्रेन से होती है, थैंक यू सो मच गाइज फर वाचिंग और वीडियो और ऐसे ही और वीडियो के लिए हमाई चैनल को सुस्क्राइब करें, और अल्यूरू,